नमस्कार, आप देख रहे हैं TV9 Bharatvarsh का डिजिटल प्लेटफॉर्म और आपके साथ एक बार फिर मैं हूं AyushMishra। वर्ल्ड कप के स्टेज पे इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड यानी कि करो या मरो का यह मुकाबला। ग्रुप स्टेजेस में अभी सारी टीम्स हैं और इंडिया और न्यूजीलैंड दोनों ही टीमों ने एक एक मुकाबले खेले हैं और जो कॉमन फैक्टर है इस टीम में वो ये है कि ये दोनों टीमें पाकिस्तान से अपने लीग मैचेस हार चुकी हैं। इंडिया के लिए और न्यूजीलैंड के लिए, इन दोनों टीमों के लिए ये एक वर्चुअल सेमीफाइनल का मुकाबला होने वाला है, क्योंकि ऐसे कयास हैं कि जो भी टीम ये मुकाबला जीतेगी वो पाकिस्तान के साथ सेमीफाइनल में जा सकती है। कितना इंपॉर्टेंट है ये मुकाबला और दोनों टीमों में जो कप्तान हैं उनके लिए ये मुकाबला कितना इंपॉर्टेंट होगा, इन सब पे बात करने के लिए हमारे पास हमारे डेटा एनालिस्ट निखिल सर मौजूद हैं। इसके साथ ही दुबई से लाइव हमारे साथ जुड़ रहे हैं शुभायन चक्रवर्ती, जो हमें मैच के पूरे समीकरण का हाल बताएंगे। दोनों ही कैप्टन्स के बीच में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि दोनों ही फैब फोर में करेंटली आते हैं और दोनों ही एक तरीके से अपने अपने स्टाइल ऑफ प्ले के लिए जाने जाते हैं। लेकिन आज के इस मुकाबले में जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होने वाली हैं वो होने वाली हैं कुछ मिनी बैटल्स, जिस पे आज हम इन वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले जिस मिनी बैटल पे हम बात करेंगे वो होगा भारत के कप्तान run machine Kohli against the leg spinner Ish Sodhi. Nikhil sir, सबसे पहले आपसे स्टैट्स जानेंगे कि इन दोनों प्लेयर्स में क्या है प्लस माइनस और कौन आगे है अभी तक।
हाँ, ये virat kohli की बात ये है कि virat kohli का फॉर्म 2019 नवंबर से ओवरऑल क्रिकेट में गिरा हुआ है, इंटरनेशनल में भी, आईपीएल में भी, पर टी ट्वेंटी आईज में नहीं गिरा आयुष। टी ट्वेंटी आईज में उनका शानदार फॉर्म रहा है, पैंसठ की एवरेज रही है even in this period of slump. ठीक है, अब क्या कोहली ने सात सौ छियासी रन मार, सात सौ छियासी रन मारे हैं, average of 64 and strike rate of 150 दिसंबर 2019 से, जब उनका स्लम्प चल रहा है तभी भी टी ट्वेंटी आई क्रिकेट में रन मार रहे हैं, सात सौ छियासठ रन, सेवन सिक्सटी सिक्स, 66, हाँ।
66, ऑलराइट।
पर अब एक प्रॉब्लम है कोहली की, ये हमने आईपीएल 2021 में देखा है। खासकर कोहली शुरू तो अच्छा करते हैं, तेज मारते हैं, चौके आ रहे हैं, पर वो मिडिल ओवर्स में पावर प्ले के बाद अपने आप को स्कोरिंग धीरे कर देते हैं। क्यों करते हैं ये नहीं पता किसी को, वो अपने आप ही एंकर अक्यूमुलेटर बन जाते हैं, जिससे उन आरसीबी को फर्क पड़ा और इंडिया को भी फर्क पड़ेगा अगर वो वैसे खेलेंगे। अब प्रॉब्लम यह है कि कोहली स्पिन के खिलाफ रिस्क नहीं ले रहे। उनका स्ट्राइक रेट जो है अगेंस्ट स्पिन बॉलिंग सिर्फ 101 का था, जो तीन सबसे खराब बैट्समैन में आता है आईपीएल 2021 में, सबसे खराब, सिर्फ 101, मतलब रन अ बॉल सिर्फ खेल रहे हैं वो स्पिन के साथ मिडिल ओवर्स में, ओवर 7 से 15। उनका स्ट्राइक रेट पेस के साथ 145 का है, वैसे स्पिन के साथ 105 का है सिंस 2020 इन ऑल क्रिकेट। ठीक है, प्रॉब ये है, ईश सोधी के साथ ये मुकाबला इसलिए बहुत ज़रूरी है मिडिल ओवर्स में क्योंकि ईश सोधी बहुत ही ज़बरदस्त बॉलर है न्यूजीलैंड के लेग स्पिनर। उन्होंने 2020 से सैंतालीस विकेट लिए हैं at a strike rate of 19.5। उनका इकोनॉमी रेट मिडिल ओवर्स में साढ़े सात से भी कम है। उन्होंने virat kohli को दो बार आउट किया है टी ट्वेंटी आईज में, इकतीस डिलीवरीज में। वो एक बताऊं कैसी डिलीवरी डालते हैं, उन्होंने लिख, बोला भी था कहीं कि वो एक स्टंप से पाँच मीटर दूर ऑफ स्टंप पे बॉल डालते हैं और वो बॉल फिर या तो बाहर जाएगी या गूगली होगी तो अंदर आएगी, और ये कोहली को दिक्कत देगी।
या अंदर जाएगी।
अब कोहली को क्या करना है, उनको आगे बढ़ के स्पिनर को, सोधी को मारना जरूरी है। फीट इस्तेमाल करो, आगे बढ़ो, मारो। रुक रुक के खेले तो इंडिया का मैच रुक जाएगा।
ओके शुभायन, एक सवाल आपसे है कि जैसे काउंटर करते हैं स्विंग को virat kohli, आगे बढ़ के स्विंग को काउंटर कर जाते हैं, क्या वही फॉर्मेट स्पिनर्स के खिलाफ अपनाना बहुत जरूरी हो गया है?
बिल्कुल बिल्कुल आयुष, बुधवार के दिन जब इंडिया ने लास्ट ट्रेनिंग की थी आईसीसी एकेडमी में, virat kohli को देखा गया था काफी स्पिन बॉलिंग खेल रहे थे। रविचंद्रन अश्विन, वरुण चक्रवर्ती, राहुल चहर, इवन श्रेयस अय्यर भी उन पे उनको बॉलिंग कर रहे थे थोड़ी बहुत स्पिन बॉलिंग। और, और virat kohli ने काफी, काफी कदमों का इस्तेमाल किया था अपने नेट सेशन में और काफी लंबे लंबे छक्के मार रहे थे वो लास्ट जो वो खेले थे नेट्स पे, तो वही वो रेप्लिकेट करना चाहेंगे अपने मैदान पे बड़े मैच में न्यूजीलैंड के अगेंस्ट, क्योंकि प्रेशर गेम होगा और virat kohli से अच्छा प्रेशर कोई नहीं, कोई नहीं लेना जा, जानता। ईश सोढी का रिकॉर्ड बहुत बेहतरीन है इंडिया के अगेंस्ट, बट हमें पता है कि virat kohli अपने दिन में क्या कर सकते हैं।
बिल्कुल, तो एंकर इनिंग्स virat kohli खेलेंगे और प्रेशर उनसे बेहतर शायद रन मशीन कोहली से बेहतर कोई भी मैनेज नहीं करता है। ये हमने पाकिस्तान की गेम में भी देखा किस तरीके से एक तरफ विकेट गिर रहे थे और उन्होंने पारी को संभाला। जो दूसरी मिनी बैटल होगी निखिल सर, जो सबसे इंपॉर्टेंट मुझे लगता है न्यूजीलैंड के पर्सपेक्टिव से, वो होगी उनके रन मशीन यानी कि केन विलियमसन वर्सेस मोहम्मद शमी। ये बैटल कैसे होने वाली है निखिल सर?
हाँ, केन विलियमसन का ये है कि टेस्ट में तो वो महान खिलाड़ी है, टी ट्वेंटी आईज में वो महान खिलाड़ी नहीं है।
नहीं है।
कोहली है, विलियमसन नहीं है। फैब फोर में आते हैं वो मेनली टेस्ट के वजह से है। हाँ, आईपीएल में उन्होंने धुआंधार बैटिंग करी है कुछ सीजन्स में, बट वैसे वो महान खिलाड़ी नहीं है टी ट्वेंटी का। विलियमसन का वैसे भी रिकॉर्ड आईपीएल 2021 में इतना अच्छा नहीं है। आ, उनका स्ट्राइक रेट सिर्फ 113 का था आईपीएल 2021 में। उन्होंने सिर्फ 107 रन मारे हैं न्यूजीलैंड के लिए, सिर्फ 18 की एवरेज से इस साल। मेन प्रॉब्लम उनकी ये है कि वो या तो एलबीडब्ल्यू हुए हैं या बोल्ड 6 बार इसी साल।
अब ये उनकी वीकनेस है, वो फुल बॉल ऑफ स्टंप के बाहर जब वो ड्राइव के लिए जाते हैं या तो वो बोल्ड हो जाते हैं या बॉल अंदर आती है एलबीडब्ल्यू। अब यहाँ पे शामी इतने ज़रूरी इसलिए हो गए because Shami ना न्यू बॉल को स्विंग और सीम दोनों कर सकते हैं, खासकर सीम अच्छी करते हैं वाइट बॉल को और रेड को भी ऑफकोर्स टेस्ट क्रिकेट में। अब शामी जब वो डालेंगे थोड़ी full length back of length ball और वो अंदर आई तो एलबीडब्ल्यू काइंड हो सकते हैं विलियमसन, बैट और बैट के बोल्ड भी हो सकते हैं। अगर फुल बॉल डाली थोड़ी घूमी अपर ड्राइव मारी तो कवर पे कैच भी हो सकते हैं। शामी का बहुत अच्छा रिकॉर्ड है विलियमसन के साथ, सैंतीस बॉलें उन्होंने करी हैं ऑल टी ट्वेंटी क्रिकेट में और चार बार आउट किया है विलियमसन को। शामी का स्ट्राइक रेट आईपीएल में बहुत बढ़िया था, करीब 16 का, और हमने डिस्कस किया ही है कि उनकी ability to swing and seam the ball ही उनका सबसे बड़ा हथियार है।
सबसे बड़ा हथियार है उनका, लेकिन सामने भी स्विंग और सीम को बेहतरीन तरीके से, इनफैक्ट स्पिन को भी बेहतरीन तरीके से खेलने वाला बल्लेबाज है केन विलियमसन। शुभायन, आपसे विलियमसन को लेकर एक सवाल होगा कि ऑलरेडी दो आईसीसी पिछले जो टेस्ट चैंपियनशिप की बात ले लें या फिर फिफ्टी ओवर्स में सेमीफाइनल, वो किसको भूल सकता है, महेंद्र सिंह धोनी का लास्ट वनडे मैच, दोनों में इंडिया को न्यूजीलैंड से हार मिली थी। तो इस आईसीसी नॉकआउट में कहीं ना कहीं एक जो मेंटल प्रेशर जिसको हम कहते हैं या साइकोलॉजिकल एडवांटेज कहेंगे, वो न्यूजीलैंड के पास है।
देखिए, पहले तो केन विलियमसन के बारे में एक चीज मैं कहना चाहूंगा कि वो एल्बो के अपने कोहनी के चोट से गुजर रहे हैं, तो वो फुल्ली फिट नहीं है।
ओके
तो और ये काफी एक साल का, एक साल का वक्त हो गया है कि केन विलियमसन को वो अपना कोहनी थोड़ा सा दिक्कत दे रहा है। तो शमी अगर उसको शॉर्ट बॉल करता है तो मैं सरप्राइज नहीं होऊंगा बड़े मैच में, क्योंकि हाँ, कोई भी इंजर्ड प्लेयर अपने एल्बो को बचा के खेलना चाहेगा, but Kane Williamson big match player है, ये हमें सबको, सब, सबको पता है। अब जानते हैं अपना गेम किस तरह से मैच को निकालना जानते हैं, प्रेशर सिचुएशन में बहुत बेहतरीन तरीके से खेलना जानते हैं। और टी ट्वेंटी में भी हालांकि सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से इस सीजन उनका अच्छा नहीं गया है, पूरे टीम का ही अच्छा नहीं गया है, बट केन विलियमसन उस बैटिंग लाइनअप के बैकबोन है और काफी काफी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी कैप्टन पे कि वो न्यूजीलैंड के एक पारी को संभाले। बट शमी हम जानते हैं कि विकेट टेकिंग एबिलिटी शमी का बेस्ट है हमारे इंडियन टीम में। जसप्रीत बुमराह की हम बात करते हैं, बट विकेट टेकिंग एबिलिटी की हम बात करें, प्योर स्ट्राइक बॉलर की बात करें, तो शमी मेरे हिसाब से तो वन ऑफ द बेस्ट है उस लिस्ट में।
ओके, तो यानी कि विलियमसन नो डाउट बैकबोन है न्यूजीलैंड की बैटिंग लाइनअप की, लेकिन एक और जो शानदार बल्लेबाज है जिसके शायद चलने से बहुत ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा न्यूजीलैंड की पूरी इस पारी पे, और वो है ओपनर मार्टिन गप्टिल। गप्टिल अगर पहले छह ओवर रुक जाएं तो वो क्या कर सकते हैं ये हम सब जानते हैं अच्छी तरीके से, लेकिन उनके खिलाफ भी हमारा एक हथियार तैयार है और नाम है जसप्रीत बुमराह। निखिल सर, इस बैटल पे क्या कहेंगे?
मार्टिन गप्टिल बहुत ही धुआंधार बल्लेबाज हैं, बहुत एक्सपीरियंस भी हैं। उनका टी ट्वेंटी आईज में स्ट्राइक रेट 145 का है 2020 से, जो कि बहुत बढ़िया है एक टॉप ऑर्डर बैट्समैन के लिए। वो बड़े रन मारते हैं, तेज मारते हैं, ओपनिंग करते हैं न्यूजीलैंड के लिए, पर उनकी ना टो इंजरी चल रही है इस वक्त, और उनके खिलाफ कौन होगा? टो क्रैशर जसप्रीत बुमराह।
Jasprit Bumrah,
Jasprit Bumrah की खासियत क्या है? टो क्रैशिंग यॉर्कर्स। तो जानबूझ के उनके टो पे ही बॉलिंग करेंगे ताकि टो टूट जाए पहले तो। दूसरा, बुमराह के बारे में हम सब जानते हैं, उनका T twenty I bowling strike rate मतलब विकेट टेकिंग एबिलिटी ब्रिलियंट है। T twenty I economy rate उनका पावर प्ले में जब वो बॉलिंग करेंगे गप्टिल को सिर्फ 6.3 है, मतलब रन देता ही नहीं है बुमराह पावर प्ले में। उन्होंने गप्टिल को 3 बार टी ट्वेंटीज में आउट भी किया है इससे पहले, और किसी बॉलर ने 2018 से ज़्यादा विकेट नहीं लिए हैं बुमराह से, किसी बॉलर ने आईपीएल में 2018 से ज़्यादा विकेट नहीं लिए हैं बुमराह से। तो ये एक बहुत ही मज़ेदार फैसिनेटिंग बैटल होगी पावर प्ले में बिटवीन बुमराह एंड गप्टिल।
यानी कि बुमराह अभी भी गप्टिल से आगे हैं इस बैटल में। शुभायन, एक लास्ट सवाल, क्या टीम इंडिया सीएसके फॉर्मेट पे जाएगी जिसकी बातें हो रही हैं, चर्चाएं हो रही हैं कि without any change in the playing 11?
मुझे नहीं लगता, मुझे नहीं लगता आयुष, क्योंकि आज जो शाम को ट्रेनिंग सेशन होने वाली है आईसीसी अकेडमी में वो डिटरमाइन करेगा कि कौन क्या playing 11 रहता है। मैं सरप्राइज नहीं होऊंगा अगर श-, भुवनेश्वर कुमार की जगह या तो shardul thakur या रविचंद्रन अश्विन को लाए। रविचंद्रन अश्विन का रिकॉर्ड हमें पता है कि न्यूजीलैंड के अगेंस्ट काफी अच्छा है और शायद, शायद जो दुबई की पिच अभी तक खेली है थोड़ा सा ग्रिप कर रही है। अ, हमने देखा लास्ट, लास्ट मैच में भी अफगानिस्तान पाकिस्तान के अगेंस्ट भी, जहाँ पे मुजीब, नबी और राशिद तीनों को थोड़ा सा असिस्टेंस मिल रहा था, अ, उस पिच से। तो मैं सरप्राइज नहीं होऊंगा कि अगर रविचंद्रन अश्विन या shardul thakur, जिन, जिनके पास एक अनोखा, अ, विकेट टेकिंग एबिलिटी है, लॉर्ड शार्दुल, लॉर्ड ठाकुर के नाम से अब फेमस हो चुके हैं, तो मैं सरप्राइज नहीं होऊंगा अगर ये चेंज हो सके, हो, होता है टीम में।
ओके, तो शुभायन बहुत बहुत शुक्रिया दुबई से हमारे साथ लाइव जुड़ने के लिए। निखिल सर आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद हमें बहुत सारे स्टैट्स बताने के लिए। इसी के साथ बहुत सारे मिनी बैटल्स हैं, देखना दिलचस्प ये होगा कि आखिर virat kohli एक अपर हैंड ले पाते हैं या फिर ये जो नॉकआउट का सिलसिला न्यूजीलैंड के अगेंस्ट इंडिया का चलते आ रहा है ये जारी रहेगा और न्यूजीलैंड बेटर हाफ बन जाएगी इंडिया पे। वर्चुअल सेमीफाइनल का ये मुकाबला, लेकिन सब कुछ तय तभी होगा जब शाम साढ़े सात बजे फाइनली मैच शुरू होगा। बने रहिए हमारे साथ और इस वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और बाकी देश और दुनिया और स्पोर्ट्स से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए tv9 bharatvarsh का डिजिटल प्लेटफॉर्म। नमस्कार।
हमने की गलती फिर एक बार, कोरोना ने किया दोबारा प्रहार। मास्क, दो गज दूरी, करें अपनी सुरक्षा पूरी। कोरोना टीका हम सबको लगाना है, मिलकर साथ समझदारी से कोरोना को हराना है।